हेलो दोस्तों, मैं हूँ बेयर, स्वागत है आपका इन्फो बेयर में। दोस्तों बात कर रहे हैं एक्सिस बैंक जो है वो दस हजार करोड़ जुटाने वाली है। आ, ये क्यों हो रहा है, हम लोग देख रहे हैं कंटिन्यूसली काफ़ी सारे बैंक जो है वो पैसे जमा करने के पीछे लगे हुए हैं। एच डी एफ सी हो, चाहे एक्सिस हो, चाहे येस बैंक हो, चाहे आई सी आई सी आई बैंक हो, हर कोई bank including the Kotak bank, जितने भी मेजर बैंक है हम लोग पिछले हफ्ते भर से देख रहे हैं कंटिन्यूसली एफ पी ओ लॉन्च कर रहा है, कोई अपना QIP लेकर के आ रहा है, कोई फंड रेजिंग करने के पीछे पड़ा है, कोई इक्विटी ऑफर कर रहा है, और दस पंद्रह हजार करोड़ के आसपास का पैसा जो है हर कोई बैंक जो है वो जमा करने की कोशिश कर रही है। इसके बेसिकली दोस्तों दो रीज़न है। एक तो जो पेंडेमिक चल रहा है उसकी वजह से आ, कोई भी ट्रांजैक्शन हो नहीं पा रहे हैं प्रॉपरली, काफ़ी सारी कंपनीज बंद है और बैंक का जो मेन लोन बिजनेस होता है वो पूरी तरह से ठप पड़ा हुआ है, इसलिए आने वाला इंटरेस्ट जो है उस पर इफेक्ट हो रहा है। दूसरी चीज़ आ रही है मोरेटोरियम पीरियड जो है वो लग गया था तीन महीने का, उसके बाद शायद उस पर्टिकुलर पीरियड में जो है कोई भी अपना इंस्टॉलमेंट नहीं पे कर रहा था और काफ़ी सारे इश्यूज बैंक के लिए आ रहे थे, और शायद अभी ये मोरेटोरियम पीरियड है इसको एक्सटेंड करने की बात जो है वो की जा रही है फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से, और ये एक बहुत बड़ा कंसर्न अभी फिलहाल बैंक के साथ में जो है वो खड़ा हुआ है। चाहे फिर कोई भी हो, कोई भी बैंक हो, छोटा बैंक हो, मोटा बैंक हो, इससे ना एच डी एफ सी बच पाया, इससे ना कोटक बच पाया है, ना इससे एक्सिस बच पाया है। इसका इम्पैक्ट जो है हमें शेयर मार्केट में भी देखने को मिला है। काफ़ी बैंक के जो है शेयर्स है वो काफ़ी गिर रहे हैं और उनको बढ़ाने के लिए, उनको चलते रखने के लिए बैंक को कुछ ना कुछ मोमेंट तो दिखाना पड़ता है। और अभी फिलहाल जिस बैंक की हम लोग बात कर रहे हैं वो है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक ने भी लगभग पिछले महीने बात की थी पंद्रह हजार करोड़ को रेज करने की, तो अभी जो है वो अपना QIP लेकर के आए हुए हैं जो है वर्थ अप्रॉक्स टेन थाउजेंड करोड़ का। और यहाँ पे जो है आज शेयर होल्डर ने इनको अप्रूवल दे दिया है वो QIP लाने के लिए, और इसके चलते मार्केट में इनका जो शेयर है काफ़ी अच्छे लेवल पे कुछ फोर परसेंट तक जो है वो बढ़ चुका है। तो अब डिटेल में बात करेंगे तो मैं लेकर के चलता हूँ अपने Article पे जो हमारा साइट है बेयर न्यूज़ डॉट इन, जहाँ पे काफ़ी सारे न्यूज़ होते हैं और बहुत सिंप्लीफाइड तरीके से हम लोग उसको लिखते हैं ताकि आ, कोई भी आम आदमी जिसको थोड़ा बहुत नॉलेज है इंग्लिश का, क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश में लिखा होता है, तो वो इजीली जाके पढ़ सकता है। कोई फाइनेंशियल टर्म्स वहाँ पे होते नहीं है, तो बहुत ही ईजी होता है पढ़ने के लिए तो और समझने के लिए। तो मैं लेकर के चलता हूँ अपने बेयर न्यूज़ के पोर्टल पे।
तो ये बेयर न्यूज़ का पोर्टल है, देख सकते हो हमने सुबह बात की थी H D F C mutual fund के बारे में और अब जो है हमारे टीम ने दूसरा ब्लॉग यहाँ पे अपडेट किया हुआ है और वो है Axis Bank के बारे में। तो उसको ओपन करके देख लेते हैं एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है। तो देखिए यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि Axis Bank जो है वो ऑफर कर रही है टेन थाउजेंड वर्थ QIP, जिसका बेस्ट प्राइस होगा four four two point two nine. यहाँ पे फाइव परसेंट के डिस्काउंट की बात हो रही है बैंक की तरफ से, बट अभी एक्चुअल में क्या होगा जब ये ऑफर किया जाएगा और जब ये सब्सक्राइब किया जाएगा तब हमें एग्जैक्टली इसकी जो बेस वैल्यू है जिसपे ये ऑफर किया गया है वो पता चल सकती है। अभी जैसे मैंने कहा कि Axis Bank जो है ये इन्फॉर्म किया है एक्सचेंजेस को कि भाई हम लोग QIP लाने वाले हैं, जो होता है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल प्लेसमेंट। अभी इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। वो जो लगभग माफ कीजिएगा दस हजार करोड़ के आसपास का है। अभी QIP basically क्या होता है, ये एक टाइप का, अ, बाइंग ऑफर होता है जो, अ, जैसे नॉर्मली शेयर इक्विटी शेयर्स करते हैं तो ये लीगल प्रोसेस थ्रू इसको जाना पड़ता है सेबी के रूट से। अगर आप QIP offer करते हो तो यहाँ पे कोई लीगल पेपर वर्क नहीं होता है रेगुलेटर्स की तरफ से, तो आप डायरेक्टली इसको ऑफर करके जो है सब्सक्रिप्शन ले सकते हो और कैपिटल जो है वो रेज कर सकते हो। अभी इन्होंने जो, अ, एजेंट्स, अ, जो इसके लिए सिलेक्ट किए हैं वो एक तो एक्सिस कैपिटल है, दूसरा पीएनबी परिबास है और यूएस, अ, यूबीएस करके एक है। ये basically as a trade adviser act करेंगे, तो इनके थ्रू आप जो है वो इसको बाय कर सकते हो। अभी QIP जो होता है वो बेसिकली QIB के लिए होता है और QIB और सिर्फ QIB जो है वो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अभी QIB basically होता है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स, यानी जो बड़े लोग होते हैं, जो क्वालिफाइड है, जिनका सब डेटा वेरीफाइड है और जो बड़े लेवल पे जो वो क्वांटिटी खरीद सकते हैं। अभी जैसे मैंने कहा कि ड्यूरिंग द पेंडेमिक बैंक के काफी सारे इश्यूज यहाँ पे फेस किए गए हैं, तो यहाँ पे फिलहाल तो अभी मोरेटोरियम पीरियड बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा इस पे कोई क्लेरिफिकेशन अभी तक फाइनेंस मिनिस्टर की तरफ से आया नहीं है। ठीक है, अब आगे चलते हैं, थोड़ा इसको, अ, स्प्लिट करके चीजों को समझते हैं। देखिए बैंक, अ, ने पिछले साल यानी लगभग सितंबर में साढ़े बारह हजार करोड़ का QIP ऑलरेडी, अ, दे चुकी है बैंक, जिसका कुछ एडिक्वेसी रेशियो 17.29 यानी सब्सक्रिप्शन रेशियो 17.29 तक रह चुका है। और ये बैंक का टीयर वन कैपिटल जो नियरली, अ, 150 बेसिस पॉइंट पे, अ, आया गया था। और जब, अ, लास्ट मंथ की अगर बात करें, जैसे मैंने कहा कि काफ़ी सारे बैंक ने ऑलरेडी, अ, काफ़ी सारा फंड जो है वो रेज कर चुके हैं। यहाँ पे प्राइवेट लेंडर की अगर बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक है, उन्होंने लगभग 7,442 करोड़ का QIP किया था। उसके बाद में H D, I C I C I bank है, उन्होंने अपना स्टेक जो है वो सोल्ड किया, सेल किया था इंश्योरेंस वेंचर में।
उसके और जो अमाउंट उन्होंने रेज किया था वो लगभग तीन हजार नब्बे करोड़ का था। इसके बैंक इसके बाद में जो है अपना फेवरेट जो सबका अभी जिसका जिगर का टुकड़ा बना हुआ है, यस बैंक ने भी पंद्रह हजार करोड़ का जो है वो एफपीओ लेकर के आया था। तो हर कोई बैंक कोशिश में लगा हुआ है कि उनका कैपिटल जो है वो मेंटेन रहे, उनका जो बिजनेस है वो चलता रहे और कहीं ना कहीं पे ऐसी चीज़ ना आ जाए कि बैंक को हैंडल करना डिफिकल्ट हो जाए, क्योंकि वैसे भी अभी सेबी के रूल्स के हिसाब से प्रमोटर को अपने शेयर्स कम करने पड़े हैं। और कल की बात है, हमने बंधन बैंक की बात की थी दोस्तों, तो बंधन बैंक में भी वहाँ के प्रमोटर ने शेयर्स ऑफलोड किए हैं और एफ आई आईज ने उसको जो है वो बाय किया था। और ये जो न्यूज़ आज सुबह आई मार्केट में, तब एफ आई आईज जो है उनके बाइंग से बंधन बैंक को अच्छा खासा रेज देखने को मिला है उसके शेयर प्राइस में। तो दोस्तों ये न्यूज़ था Axis Bank का, तो शायद इसके ये न्यूज़ मैंने आपको अभी दिया है तो शायद इसका इम्पैक्ट भी आपको देखने को मिल सकता है। फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ के आसपास के जो टोटल पैसे मतलब लाइक टोटल अमाउंट जो ये कलेक्ट करने की सोच रहे हैं, उसमें से टेन थाउजेंड तो QIP से करेंगे और इसका अप्रूवल जैसे मैंने कहा कि शेयर होल्डर्स ऑलरेडी दे चुके हैं। तो अभी देखना बनता है कि जो बचे हुए पाँच हजार करोड़ है उसके लिए बैंक क्या प्लान आउट करेगी। क्या अगर बैंक उसके लिए इक्विटी लेकर के आती है, और अगर इक्विटी लेकर के आती है तो बैंक क्या करेगी, वो राइट इशू करेगी, क्या करेगी, बैंक बोनस देगी? आई डोंट, बैंक बोनस तो इशू इस सवाल यहाँ पे नहीं होता है रेज, बट अगर राइट इशू करती है तो उसका बेस प्राइस क्या होगा और क्या उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, इसके बारे में फिर कभी बात करेंगे दोस्तों। फिलहाल तो ये न्यूज़ थी QIP की, तो आई होप आप पूरी तरह से इसको समझ चुके हो कि न्यूज़ क्या होगी और इसका इम्पैक्ट अभी मार्केट में होना स्टार्ट हुआ है। अब ये कितना चलता है वो देखते बनता है। तो दोस्तों ये था वीडियो Axis Bank के बारे में। न्यूज़ अच्छी लगी हो तो दोस्तों, कंटेंट अच्छा लगा है तो Subscribe जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को और लाइक शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों, और बेयर न्यूज़ पे जरूर विजिट किया करेगा। उसके लिंक्स, उस पर्टिकुलर Article के लिंक हम लोग जो है डिस्क्रिप्शन में दे ही देते हैं, और अगर पूरी बात पूरा डिटेल में अगर चीज़ों को पढ़ना चाहते हो तो आप Article पे जाके पढ़ सकते हो। साथ में काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे है जो आपके लिए इंटरेस्टिंग है, काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन है। एक जगह पे जब मिल जाती है डेटा सारा तो बहुत <laughs> ज्ञान जमा कर सकते हो, वहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें सीख सकते हो। वीडियोस भी है, एजुकेशनल कंटेंट भी है, न्यूज़ भी है दोस्तों वहाँ पे, और शॉर्ट्स भी है, ब्रोकर के टारगेट्स भी हम लोग अभी लाने की कोशिश कर रहे हैं सोर्स से। तो देखते हैं क्या क्या आपको हम लोग एक प्लेटफॉर्म पे दे सकते हैं दोस्तों, तो विजिट जरूर कीजिएगा। और अगर आप विजिट करने के बाद आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। Thank you very much.